इस लेक्चर के अंदर हम hamming distance को देखेंगे कि hamming distance क्या होता है और किस तरीके से ये हम यूज़ करते हैं। मैं स्क्रीन पे आपको लेके जाता हूँ। यहाँ पे हम देखते हैं कि किस तरीके से हमारे पास जो hamming distance है वो काम करता है, ठीक है। नाम है जी H A M M I N G, ठीक है, hamming distance. ये डिस्टेंस क्या करता है, ये स्ट्रिंग्स के दरमियान डिस्टेंस को फाइंड आउट करता है, यानी कि स्ट्रिंग्स जो हैं, स्ट्रिंग टाइप के डेटा सेट जो है उनके अंदर जो डिफ्रेंशिएशन या डिस्टेंस है उनको फाइंड आउट करता है, ठीक है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं दो नाम लिखता हूँ। पहला नाम है ए डबल एम, बल्कि इसको मैं A M M A R Ammar, ठीक है, और सेकंड नेम मैं यहाँ पे लिखता हूँ H A M M A D, ठीक है, ये आ गया हमाद। और से फॉर एग्जांपल यहाँ पे डबल ए से स्टार्ट होता है ना। अब अगर काउंट किया जाए तो यहाँ पे कितने कितने अल्फ़ाबेट्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। यहाँ पे कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः यहाँ पे, छः यहाँ पे, ठीक है। अब हमने देखना है जो एक जैसे हिंसे हैं ना, यानी कि जो कंपैरेटिवली दोनों में मौजूद हैं वो लिखते हैं हम। सबसे पहला हमारे पास है जनाब ए, ए यहाँ पे भी मौजूद है, यहाँ पे भी मौजूद है, ठीक है, तो ए हमारे पास मौजूद है, ठीक है। और ज़ाहिर बात है दूसरा ए भी मौजूद है, H A M M A D, तो ए हमारे पास एक और है, यहाँ पे भी मौजूद है, वहाँ पे भी। एम एम दोनों में ही है, तो ये भी यहाँ पे भी दोनों में ही है, ठीक है। अब आता है तीसरा ए हमारे पास, ए यहाँ पे आ गया, but this is not similar here, यहाँ पे तीसरा ए नहीं है और यहाँ पे आर है और यहाँ पे डी है, तो इसका मतलब है हमारे पास जो चार हिंसे हैं वो बराबर हैं, ठीक है। और यहाँ पे ए और आर जो हैं वो बराबर नहीं है। से फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए आर बराबर नहीं है, और दूसरी साइड पे यहाँ पे एच ए डबल एम बराबर है लेकिन ए डी बराबर नहीं है, ठीक है। अब अगर आप गौर करें इन दोनों नामों में से ए आर और ए डी हमारे डिफरेंट हैं, ठीक है, यानी कि ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो डिफरेंट हैं। इसका मतलब ये हम कह सकते हैं कि इन दोनों स्ट्रिंग्स के अंदर, स्ट्रिंग्स क्या होती हैं, जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं जो python के अंदर हम यूज़ करते हैं, इन दोनों स्ट्रिंग के अंदर जो डिस्टेंस है वो दो का है, ठीक है। The distance, इसको hamming distance बोलते हैं, Hamming distance between two string is two. इसका मतलब ये हुआ कि ये दो स्ट्रिंग जो हैं इनमें दो का डिफरेंस है और ये इतना एक दूसरे से दूर हैं, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं दो और नाम लिखूं, से फॉर एग्जांपल एक है Euclidean, E U C L I D E A N, Euclidean, और सेकंड मैं लिखता हूँ Manhattan, M A N A N H A double T A N Manhattan. तो अगर आप गौर करें इन दोनों में सिर्फ लास्ट वाले दो सेम है, बाकी दो, चार, छः और सात, ये सात फ़र्क में है, ठीक है। तो इन दोनों का डिस्टेंस होगा सेवन, ठीक है, सेवन डिस्टेंस है इनका। तो ये हमारे पास जनाब होता है मैन, आ, hamming distance. Hamming distance क्या करता है, करेक्टर वाइज चीज़ों को चेक करता है और जो करेक्टर में चीज़ें होती हैं उनको वो मेजर करता है, बाकी चीज़ों को डिफ्रेंशिएशन में वो दिखा देता है। This is another type. ये के नियरेस्ट नेबर में तो नहीं यूज़ होती, लेकिन ये यूज़ तब होती है जब आप स्ट्रिंग को देखेंगे, एन एल पी के अंदर देखेंगे। और ये मैंने अभी पढ़ाने का मकसद इस वजह से समझा क्योंकि जब आप डिस्टेंस मैट्रिक्स को देख रहे होते हैं तो आपको समझ होनी चाहिए कि आपके पास कितनी किस्म के जो हैं वो डिस्टेंस मैट्रिक्स जो हैं वो मौजूद हैं। So this is another distance matrix metric जो यूज़ होता है इन Machine Learning, और ये आपको इस तरीके से बताता है, राइट। यहाँ तक क्लियर हो गया आपके पास। अब एक गलती जो यहाँ पे शायद आप लोगों ने नहीं देखी, that is ये वाला जो एच है ये भी फ़र्क में है। सो, ये वाला जो एच है ये भी एक फ़र्क के अंदर है। सो I can say कि दो दफ़ा तो ए पकड़ लिया गया, लेकिन एच जो है ये भी फ़र्क में है, तो डिस्टेंस हमारा थ्री है, नॉट टू, राइट। ये वाला जो एच है ये भी एक फ़र्क के अंदर है, यस, तीन का फ़र्क हमारे पास आ गया क्योंकि एच वहाँ पे मौजूद नहीं है, ए मौजूद है, तो हमारे पास इस तरीके से डिस्टेंस मैट्रिक्स जो आ जाता है। बाय the way यूक्लिडियन और मैनहट्टन से आपको और भी समझ आ गया होगा कि hamming distance हम कैलकु-, कैसे कैलकुलेट करते हैं।